हेलो माई डियर फ्रेंड्स कैसे आप सब आई हो पच्छे होंगे मैं हूँ आपकी दोस्त निया सिंग और आप देख रहे हो आपका अपना प्रेज चैनल अपना संसाथ आज मैं हाज जिरू हूँ आपके साथ में एक बहुत ही अमेजिंग सीडिस ले करके जिससे आप बनाओगे एक बार तुब बनाना चाहोगे बार बार जैसा कि आप सामने देख रहे हो मैंने मखाना लिया एक कटोरी और इसमें लिया एक छोटी सी कटोरी में दूर अब हम इसको भीगो देंगे थोड़ी दिल लगवग 15 मिनट के लिए तो चलिए इसको ढख के रख देते हैं भीगने के लिए तब तक हमने लिया आए लहसन प्याज अद्रक हरी मिर्च को मैंने अवाइट किया है अगर आप चाहो तो हरी मिर्च ले सकते हो अगर आप लिच्चिली ना खाना पसंद करो तो हमने इसको महिन सा ग्राइंट कर लिया है आप देख रहे हैं बहुत अच्छा फाइन चॉप किया है और इसी तरीके से इसको चॉप करना है आज मैं बहुत ही टेश्टी बहुत ही मतले माउथ वाटरिंग डिस ले करके आई हूं जिसे आप जब बनाओगे न तो आप यही कहोगे कि वाकई में बहुत टेश्टी बनी है कहाँ से पहले पता होता तो हमने इससे जरूर ट्राइ क्या होगा और हां मैं बता दूँ आपको आपको यह यूटूब पर कहीं नहीं मिलेगा तो चलिए मैंने लेशन प्याज निकाल लिया है और अब मैंने जो मखाना भिगोया था उसको भी ग्राइंड कर लिया है एक ठिक सा पेश्ट बना लिया है और आप देख रहें इसका क्रीमी टेक्स्चर कितना अच्छा आया हुआ है अब मैंने लिया पनीर धाइसोग्राफ पनीर को हमने अच्छी तरीके से धुल लिया है पनीर जब भी आप शॉप से लाएं तो ठंडे पानी से उसे एक बार जरूर धुले चलिए इसको अब हम कट कर लेते हैं थोड़े से बड़े बड़े टुकड़ों में कट करेंगे कुछ इस तरीके से तो जी आज मैं बनाने जाई रही हूँ पनीर की एक डिस लेकिन बनाओंगी कुछ अलग तरीके से जैसा कि आप देख रहे हो कि बिलकुल अलग तरीका है शायद आपको अभी यूटूब पे भी ये डिस नहीं मिलेगी तो बस इस तरीके से मैंने बड़े बड़े टुकड़े में कट कर लिया है चलिए आगे का प्रोसेस सुरू करते हैं हमने लिए हैं मसाले और मसाले में ले रहे हैं लहसन पे आज में मिलाएंगे धनिया पावडर लगवक दो चम्मच लाल मिर्ची जी हाँ आ इसी मसाले में डालेंगे थोड़ा सा नमक इसको अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे अच्छी तरीके से मिक्स करना है ताकि नमक अच्छी तरीके से पूरे मसाले में मिल जाए लेसन प्याज अद्रक में मसाला पूरी तरीके से लिपट जाए बिल्कुल इस तरीके से जैसे हमने लेसन प्याज को मसाले के साथ में पीसा हो इस तरीके से इसको मिलना है तो इसको अच्छी तरीके से मिला लीजी और आप जो मैंने मखाने का पेश्ट बनाया था इसे भी मिला दूंगी इसमें और अच्छी तरीके से मिलाना है बिल्कुल पता नहीं चलना चाहिए कि इसमें क्या चीज है मतलब मसाला सारा और मखाना अच्छी तरीके से मिल जाए तो आप देख रहे हैं यह बहुत अच्छा सा एक पेश्ट बन चुका है और अब हम इस पेश्ट को यूज़ करेंगे इस पनीर पर इसमें जो पानी आया है उसे हम निकाल देंगे और आप हम पनीर को अच्छी तरीके से लपेट देंगे इस मसाले से अच्छी तरीके से मसाले को लपेट देना है क्योंकि इसे हम निकाल करेंगे थोड़ी देर के लिए लगवग आधा गंटा के लिए ताकि मसाले इसमें अच्छी तरीके से सब चले जाएं थोड़ा थोड़ा लगाते हुए मसाले को अच्छी दरीगे से लपेटेंगे यह बहुत टेश्टी बनता है एक बार बना करके जरूर ट्राई करिएगा और अगर पसंद आए तो हमें कमेंट करके जरूर बताईएगा जैसा कि आप देख रहें मैंने अच्छी दरीके से लपेट दिया है अब मैं इसे रख दूंगी आधे गंटे के लिए हमने इसको आधे गंटे के लिए धक करके रख दिया था और आप देख रहे हो बहुत अच्छी तरीके से यह हमारा रेडी है अब हम लिया है पैन आप कड़ाई भी ले सकते हो और मैं डाले इसमें मस्टर्ड आल पैन हमारा गरम हो चुका था मस्टर्ड आल भी थोड़ा सा ही डलना है बहुत ज़्यादा तेली उज नहीं करना है और गरम हो जाएगा उसके बाद में फिर मैं आपको दिखाती हूँ कि मैं कैसे क्या करने वाली इसको तो आप देख रहे हो और हमारा गरम हो चुका है जो हमने टूड़ा डाला है वो अच्छी तरीके से पकने लगा है ताकि पूरे में अच्छी तरीके से तेल लगा हुआ रहे है कहीं ऐसा ना हो कि यह तेल एक जगाए कठा रहे है और कहीं पर ना लगे तो यह पक शुका है चलिए अब मैं इसमें हलका सा नमक डाल देती हूं नमक इसलिए डाल दूँ ही ताकि अगर जाग बन रहा हो तो ज आज की चालका सब्सक्वी सब्सक्राइब करेंगे दीब अजन को हमेंठीऊर ना तो जो किशलिये ना यह दो आखाता है है फिर में शुद्सक्राइब कником को यह जो रिज है तो यह खुड़े मजाडा को सबस्क्राइन लेका अंदर तक जा चुका है तो उसे हम बोलते ही भीन चुका है तो हमने बस इस तरीके से सारे पनीश के पीश को रख दिया है फ्राइव होने के लिए अब जो मसाला हमने बचा हुआ है इसे बाद में यूज़ करूंगी ग्रेवी में और हमें इसको अब फ्लेम को सिम कर देना है ताकि अच्छी तरीके से पक जाए और मैं आपको पलट करके दिखा रहे हूँ देखें किस तरीके से पकने लगा है तो हमें इसको भी पकने देना है जब तक कि ये बढ़ियां सा गोल्डन ब्रावन ना हो जाए आप देख सकते हो बहुत अच्छी तरीके से पक चुका है और पनीर बहुत सौफ्ट हो चुका है मसाला सारा पक चुका और इसमें देख लिए घी पनीर ने छोड़ दिया है अब हम क्या करेंगे एक एक पीस अच्छी तरीके से इसको उठा लेंगे ताकि ये तूटने ना पाए और मसाले इससे छूटने ना पाए इस तरीके से सारा उठा लेंगे ये के करके अगर आप चाहो तो इससे स्नैक्स के रूप में खा सकते हो लेकिन मैं इससे सबजी बनाऊंगी ग्रेवी बनाऊंगी तो मैंने जो मसाले बचे हुए थे उसके साथ में पानी डाल दिया है पकने के लिए अच्छी तरीके से हिला करके इसको मैं मसाले को पानी में मिक्स कर दूँंगी और आप देख हुए उसका क्रीमी टेक्ष्चर एक कितना अच्छा आया है तो मैंने पानी थोड़ा सा और एड कर दिया है और जो मसाले रखे थे उसे भी समें डाल दिया है अब हम इसे पकने देंगे लगबग 4-5 मिनट हमारा 4-5 मिनट हो चुका है और आप देखरों कितना बढ़िया हमारा ग्रेवी तेयार हो गई है तो अब हम इसमें डाल देंगे अपने पनीर के पीसेज अब हम इसको पकने देंगे लगबग 2-3 मिनट बहुत जाता नहीं पकाना क्योंकि हमारी ग्रेवी पक चुकी है हमारा पनीर पहले से पका हुआ था तो बस रेडी है आपकी एडिस कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताईएगा